Brock Lesnar and Undertaker की अनोखी पिक्चर आई सामने। कोडी रोड्स का मैच हुआ कंफर्म्ड। Shinsuke nakamura क्यों फेस करे Roman रेंस को जाने के क्या कुछ होगा WrestleMania Backlash के अंदर। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं WWE Hindi Gossips.
W H G.
Guys आज की वीडियो काफी धांसू होने वाली है। इसके अंदर दोस्तों WrestleMania Backlash के साथ साथ Moxley, Roman Reigns जैसे सुपरस्टार्स की खबरों को कवर करने वाले हैं। समथिंग बिग is coming, तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बैकलैश जो होने वाला है इस साल का, वो होने जा रहा है दोस्तों 8 मई को, जो कि प्रोविडेंस रोड आइलैंड में होगा। जहां गाइस बात की जाए इस बारी की बैकलैश की, इस बारी की बैकलैश दोस्तों पहले से ही धांसू हो चुकी है, क्योंकि इसके अंदर दोस्तों हाल ही में जो मैचेस कंफर्म हुए काफी ऑसम है। जहां गाइस बात की जाए इसके मैच कार्ड की, सबसे पहला मैच जो कि हंड्रेड परसेंट कंफर्म हो चुका है वो होने जा रहा है दोस्तों Rowdy Ronda Rousey versus Charlotte Flair for SmackDown Women Championship. तो गाइस स्मैकडाउन वुमन चैंपियनशिप का जो मैच है, कल रोंडा राउजी ने इसके लिए चैलेंज किया था शार्लेट को, और आरडब्ल्यू वालों ने ठीक 2 घंटे पहले इसे कंफर्म भी कर दिया। आरडब्ल्यू वालों ने बताया कि ये I quit match जो है ये हम कंफर्म करते हैं। That means Charlotte Flair जो है यहाँ फेस करने वाली है रोंडा को, जो कि दोस्तों वैसे भी I quit नहीं कहने वाली है, लेकिन देखना होगा ये कि इस मैच में कौन जीतता है। बहुत मजेदार मैच रहेगा दोस्तों। चलते हैं इससे अगले मैच के ऊपर। तो इसके बाद जो अगला मैच हंड्रेड परसेंट कंफर्म्ड होने वाला है वो है guys the Usos versus R K Bro for Raw tag team championship. तो गाइस बात की जाए इस पर्टिकुलर मैच की, तो ये मैच दोस्तों तब्दील हो सकता है Undisputed टैग टीम चैंपियनशिप में भी, क्योंकि गाइस अगर आर के ब्रो वालों को ऊसोस चैलेंज करने वाले हैं तो आर के ब्रो वाले भी कह सकते हैं कि भाई तुम्हारे टाइटल क्यों ना दाव पर रहे, और मैच बन सकता है Undisputed Championship के लिए। हालांकि दोस्तों अभी के लिए बताया जा रहा है ये रॉ टैग टीम चैंपियनशिप के लिए बनेगा और ऊसोस अब मंडे नाइट रॉ में फीचर होंगे। इस मैच की बात की जाए, देखना होगा ये कि Roman रेंस की प्रोफेसी यानी कि ब्लड लाइन को सारी चैंपियनशिप दिलाने की पूरी होती है कि नहीं। चलते हैं इससे अगले मैच के ऊपर। तो इसके बाद जो अगला मैच हम लोगों को देखने को मिलेगा वो रूमर्ड मैच है और ये होने जा रहा है दोस्तों Finn Balor versus Austin Theory का, जो कि होगा यूएस चैंपियनशिप के लिए। तो ऑस्टिन थ्योरी दोस्तों फिन बैलर को लगभग 6 से 7 बारी पिंड कर चुके हैं बीते कुछ एक महीनों में, और हम लोगों ने देखा है फिन बैलर हमेशा उनके सामने कमजोर पड़ जाते हैं, ऑस्टिन थ्योरी हमेशा उन्हें पिन कर जाते हैं, और रूमर्स की माने तो मैच बन सकता है और बनना भी चाहिए मेरे हिसाब से। चलते हैं main event of the evening के ऊपर। Watch main event of the evening जो कि हंड्रेड परसेंट रहने वाला है WrestleMania Backlash का, वो रहेगा दोस्तों the tribal chief Roman Reigns का, जो कि फेस करेंगे shinsuke nakamura को Undisputed Championship के लिए। तो भाई shinsuke nakamura ने ताल ठोक दिया, shinsuke nakamura ने आकर कन्फ्रंट किया है इस बारी के स्मैकडाउन में ट्राइबल चीफ Roman रेंस को। हालांकि Roman रेंस ने उनकी बात उन्हें रखने ही नहीं दी और उससे पहले उन पर अटैक कर दिया, लेकिन गाइस shinsuke nakamura जो है वही ओपोनेंट रहने वाले WrestleMania Backlash में उनके, क्योंकि गाइस सब लोग जानते हैं स्मैकडाउन रोस्टर में कोई भी बंदा नहीं है जो कि ट्राइबल चीफ Roman रेंस को फेस कर पाए, क्योंकि अब ड्रू को तो सेमी के साथ राइवलरी में डब्ल्यू वालों ने डाल दिया, तो शिंस्के ही बचते थे और shinsuke nakamura ने उन्हें चैलेंज किया। इनकी लॉन्ग हिस्ट्री रही है, आपको याद होगा आज से ठीक एक साल पहले गॉन्टलेट में स्क्रू कर दिया था ट्राइबल चीफ Roman रेंस ने। एडम पियर्स एंड में आने वाले थे, एडम पियर्स वर्सेस दोस्तों शिंस्के नाकामुरा होता है वहाँ। और गाइस उसमें होता क्या है कि Roman रेंस उल्टा पिन करवा देते हैं वहाँ शिंस्के की एडम को उनके ऊपर लटाकर। जहाँ गाइस बात की जाए अब इस राइवलरी की तो फिर से राइवलरी इग्नाइट हुई है। मेरे हिसाब से शिंस्के नाकामुरा उन्हें कड़ी टक्कर देंगे, लेकिन मैच में ट्राइबल चीफ Roman रेंस ही विजय प्राप्त करेंगे। और ये दोस्तों मेरी इकलौती प्रेडिक्शन है जो कि मैं इस वीडियो में करने वाला हूं। चलता हूं अब इस वीडियो के सेकंड टॉपिक के ऊपर, यानी कि खबरों के ऊपर। आज की हमारी जो सबसे पहली खबर जुड़ी है वो दोस्तों काफी एक्सक्लूसिव है और वो जुड़ी है अलेक्सा ब्लिस से। तो अलेक्सा ब्लिस को दोस्तों मैं जनरली मेरी अलेक्सा ब्लिस करके संबोधित करता था, लेकिन आज से दोस्तों मेरी अलेक्सा किसी और की हो गई क्योंकि उन्होंने कर ली है शादी। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, अलेक्सा ब्लिस जो कि काफी समय से दोस्तों डब्ल्यू से गायब दिख रही थी और एलिमिनेशन चेंबर के बाद से उनके दर्शन नहीं हुए थे, उन्होंने दोस्तों आज अपने बॉयफ्रेंड रायन के साथ शादी कर ली। तो रायन दोस्तों एक म्यूजिशियन है, रॉक स्टार म्यूजिशियन है, उनके साथ दोस्तों उन्होंने शादी की है जो कि दोस्तों ट्रेडिशनल वे में नहीं हुई, रॉक स्टार वे में हुई। कुछ तस्वीरें आपके सामने है और यहाँ बताया जा रहा है कि अलेक्सा ब्लिस का कहना यह है कि रायन को सात जन्मों के लिए अपना पति मान चुकी है और रायन के साथ ही वो इस जिंदगी में खुश है। तो यहाँ दोस्तों अलेक्सा ब्लिस जो कि काफी समय से डेट कर रही थी अपने बॉयफ्रेंड रॉक स्टार रायन को, उनके साथ शादी के बंधनों में बंध चुके हैं। उन्हें हम करेंगे कॉन्ग्रेचुलेट, दिल पर पत्थर रख के चलेंगे इससे अगली न्यूज के ऊपर। तो इससे अगली न्यूज जो आज की हमारी जुड़ी हुई वो जुड़े दोस्तों डब्ल्यू सुपरस्टार की सैलरी से। वह सब लोग जानते हैं कि Roman Reigns, Brock Lesnar, Cena, Triple H ये बंदे बहुत ज्यादा पैसा कमाते हैं, लेकिन बाकी के सुपरस्टार्स का क्या, या फिर कह लीजिए डब्ल्यू में सबसे मिनिमम तनख्वाह क्या है? एक ऐसा सवाल है जो कि आपके दिमाग में भी आता होगा, जिसका जवाब आज द गेम ट्रिपल एच ने स्वयं दे दिया। ट्रिपल एच दोस्तों ट्राई आउट का हिस्सा थे हाल ही के, और वहां दोस्तों उनसे जब पूछा इंटरव्यूअर ने कि आप बताइए कि मिनिमम सैलरी कितनी है डब्ल्यू के अंदर, तो ट्रिपल एच ने कहा 250 के अमेरिकी डॉलर प्रति ईयर। पर ईयर के हिसाब से दो सौ पचास हजार डॉलर माना दोस्तों लगभग लगभग एक करोड़ अस्सी लाख हर एक सुपरस्टार को एनुअली डब्ल्यू डब्ल्यू देता है हर साल। हर एक सुपरस्टार चाहे छोटा हो या फिर बड़ा, लगभग लगभग दो करोड़ तो कमा ही लेता है। चलते हैं दोस्तों इस अगली न्यूज के ऊपर। तो इस अगली न्यूज जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वह जुड़ी हुई है अमेरिकन नाइटमेयर कोडी रोड से। तो गाइस कोडी रोड्स के अगर आप बड़े वाले फैन हैं तो आपको एक खबर काफी ज्यादा खुश करेगी, कोडी का नेक्स्ट मैच डब्ल्यू वालों ने कंफर्म कर दिया है। तो दोस्तों हम लोगों ने देखा है कि कोडी जो है रॉ के अंदर अपीयर हुए थे इस वीक, और गाइस उन्होंने वहां after the Raw Kevin Owens को फेस किया था, लेकिन गाइस कोई ऑफिशियल मैच नहीं था। लेकिन बीती शाम दोस्तों कोडी रोड से रिलेटेड कई सारी पोस्टें डब्ल्यू वालों ने डाली है। साथ साथ उससे पहले उन्होंने ये चीज भी बताई कोडी रोड्स का मैच होने जा रहा है the Miz के खिलाफ, और ऐसा वो छह साल बाद करने वाले हैं कि मंडे नाइट रॉ में किसी एक सुपरस्टार को फेस करेंगे। तो कोडी वर्सेस the Miz होने वाला है इस बारी की मंडे नाइट रॉ में। रिपोर्ट्स की माने, कई रिपोर्ट्स की माने तो गाइस सेथ वर्सेस कोडी जो है फिर से इग्नाइट हो सकता है। रेसलमेनिया में कोडी ने हरा दिया था सेथ को, जिसके बाद सेथ ने आकर उनसे हाथ भी मिलाया था। रिपोर्ट्स की माने तो रेसलमेनिया बैकलैश से पहले जो स्मैकडाउन रहेगी उसमें भी दोस्तों इनका मैच हो सकता है डार्क मैच के तौर पर। तो गाइस यहाँ कोडी वर्सेस सैथ के फिर से चांस बन रहे हैं। चलते हैं इससे अगली न्यूज़ के ऊपर। तो इससे अगली न्यूज़ जो आज के बारे जुड़ी हुई है, वो जुड़े है जेवियर वुड्स से। तो जेवियर वुड्स ने दोस्तों एक नया फिनिशर चूज़ कर लिया है। जेवियर वुड्स ने दोस्तों ट्विटर के ऊपर ये चीज़ बताई है कि मैं ऑफिशियली अनाउंस कर रहा हूँ अपना नया फिनिशिंग मनूवर जो कि मैंने लगाया है बुच को। आपने स्मैकडाउन में देखा होगा कि गाइस वहाँ जेवियर वुड्स ने एक तरीके का रोल अप लगाया था और उसे दोस्तों जो हमारे जेवियर है वो बता रहे हैं कि ये अब बैकवुड्स कहलाएगा। बैकवुड्स मेरे इस फिनिशर का नाम है। तो ये जिसे लगा दोस्तों मानो खेल खत्म, चलते हैं इससे अगली न्यूज़ के ऊपर। तो इससे अगली न्यूज़ जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़े दोस्तों हमारे जिंदर महाल वर्सेस रिकोशे से। स्मैकडाउन में सब लोगों ने देखा कि जिंदर महल को अपना मैच चाहिए था रिकोशे के खिलाफ, लेकिन रिकोशे वहाँ थे ही नहीं। तो रिकोशे कहाँ थे? तो रिकोशे पर दोस्तों अपडेट ये है कि रिकोशे तो थे वो छुट्टी पर थे, डब्ल्यू वालों ने उन्हें छुट्टी पे भेजा था। इस चीज़ की सूचना रिकोशे ने दी और चीज़ बताई डब्ल्यू वालों को धन्यवाद जो मुझे इस हफ्ते छुट्टी दी। सा उन्होंने ये चीज़ भी बताई कि नेक्स्ट वीक वो ज़रूर आएंगे। तो अगले हफ्ते दोस्तों जिंदर वर्सेस रिकोशे बिगन हो सकता है। चलते दोस्तों आज की अपनी थर्ड लास्ट न्यूज़ के ऊपर। तो आज थर्ड लास्ट न्यूज़ जो आज के बारे जुड़ी हुई है वो जुड़ी हुई है दोस्तों हमारे Jon moxley से। तो आज Jon moxley पर रेने यंग ने एक बड़ा खुलासा किया और बताया है वो कितने अच्छे व्यक्ति है। तो Jon moxley को टफ एंड इनफ माना जाता है। हाल ही में सैथ रॉलिंस ने ये चीज़ भी बताई कि अनस्टेबल Jon moxley कभी भी कहीं भी हो सकते हैं और डब्ल्यू के अंदर रिटर्न कर सकते हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अनस्टेबल है। लेकिन गाइस इस पर जो हमारे रेने है उनका मानना बिल्कुल डिफरेंट है क्योंकि वो उनके पति है। रेने ने दोस्तों हाल ही में एक पोस्ट डाली है सोशल मीडिया इंस्टाग्राम के ऊपर, ये चीज़ लिखी है been married to this hunk for five years now, यानी कि पाँच साल हो चुके हैं इससे शादी किए हुए, काफ़ी बढ़िया बंदा है। हमने जॉब साथ में चेंज की, हमने सिटीज़ चेंज की, हमने एक बच्चा बनाया यानी कि बच्चा पैदा किया, साथ में बुक्स लिखी है, उतार चढ़ाव देखे हैं, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। इसका जैसी कोई भी चीज़ कोई दूसरा नहीं कर सकता है। ये जो बंदा है ये काफ़ी मज़ेदार है, मैं मज़ेदार हूँ, ये मज़ेदार है, हम दोनों मज़ेदार हैं और हम जो चीज़ें करते हैं वो कोई भी नहीं कर सकता है। यहाँ दोस्तों जो ब्रेने यंग है वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल नज़र आई है इस पर्टिकुलर पोस्ट में। और गाइस मेरे हिसाब से शायद से इनकी शादी को पाँच साल हुए पूरे, तो सालगिरह की मैं शुभकामनाएं ज़रूर दूंगा जैसे कि पोस्ट से लग रहा है। चलूंगा आज की अपनी सगलास न्यूज़ के ऊपर। सगलास न्यूज़ जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़ी हुई है दोस्तों हमारे phenom Undertaker and Brock Lesnar से। तो दोनों ने दोस्तों एक मीम को रिक्रिएट किया। ये मीम दोस्तों आज से बहुत साल पहले का, जब हेनरी जो कि सुपरमैन है दोस्तों हॉलीवुड के, उनके पीछे एक्वामैन यानी कि जेसन मोमोआ थे रेड कारपेट पर। काफ़ी फनी मीम है और ऐसा लग रहा है कि पीछे से वो धावा बोलेंगे। कुछ ऐसा ही मीम दोस्तों हाल ही में लेसनर एंड अंडरटेकर ने बनाया है। रेसलमेनिया पिक्स जो हम लोगों के सामने आई है रिक्रिएट करने की कोशिश की है शायद से लेसनर अंडरटेकर के साथ इस मीम को। ऐसा लग रहा है पीछे से वो अटैक कर देंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेसनर एंड अंडरटेकर काफी अच्छे मित्र है। साथ ही साथ दोस्तों बात की जाए लेसनर की, एज पर रिपोर्ट्स बताया जा रहा है बैकलैश का हिस्सा हो सकते हैं, लेकिन Roman उनके ओपोनेंट नहीं होंगे। अब गाइस बात कर ली जाए Roman रेंस की, तो Roman रेंस के लेसनर ओपोनेंट नहीं है। shinsuke nakamura क्यों होने वाले हैं, इसका जवाब मैं आपको क्लीन कट दूंगा इस वीडियो के अंदर।
तो गाइस shinsuke nakamura नहीं हरा सकते Roman रेंस को। ये चीज दोस्तों मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, shinsuke nakamura इस वक्त Roman रेंस को नहीं हरा सकते। रीजन इसके पीछे के दो है। सबसे पहला रीजन तो ये कि shinsuke nakamura का टाइम नहीं है। एक समय था दोस्तों shinsuke nakamura क्राउड में काफी ज्यादा ओवर थे, लेकिन अभी वो समय नहीं है, उनका मित्र जो है इंजर्ड है, इसलिए ट्राइबल चीफ उनके ओपोनेंट बन पाए हैं। दूसरा बड़ा रीजन है दोस्तों Roman रेंस का गॉड मोड में होना। Roman रेंस लेसनर को हराने के बाद दोस्तों शिंसुके जैसे सुपरस्टार से नहीं हार सकते। प्लस गाइस इस बार की स्मैकडाउन की रेटिंग 2.1 मापी गई है, जो कि लास्ट वीक से कम थी। लास्ट वीक 2.2 थी, जो कि गो होम एडिशन था। और गाइज ये मैच इसीलिए बना है ताकि गाइज डब्ल्यू काम चला सके। WrestleMania-Backlash दोस्तों इतना बड़ा प्रीमियम लाइव इवेंट नहीं होता है, तो अगर मैं कहूं कि ये काम चलाओ राइवलरी है तो गलत नहीं होगा। वीडियो आज की इतनी थी, तो अगर आपको सेटिस्फाई की हो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आज तक के लिए इतना ही, धन्यवाद, शब खैर।